प्रदेश में शासन किसका चल रहा है बीजेपी के नेताओं को ही पता नहीं चल रहा। बीजेपी संगठन की हालत इतनी पतली है, ऐसा लगता है कि चारों ओर अराजकता का आलम है। सत्ता और संगठन के लोगों के बीच अजीब सी कश्मकश है। हालत इतने खराब है कि बीजेपी कार्य समिति का एक सदस्य जेल तक चला जाता है और कोई उसे गंभीरता से नहीं लेता। इस पूरे घटनाक्रम पर कांग्रेस चटकारे ले रही है। उसका कहना है कि मध्य प्रदेश बीजेपी के इतिहास में पहली बार होगा कि बीजेपी कार्य समिति का सदस्य अपने ही एक सरकारी सलाहकार से उलझकर जेल पहुँच गया। मामला अटल बिहारी सुशासन संस्थान का है, जहाँ के संचालक और मध्य प्रदेश मोहन सरकार के सलाहकार लोकेश शर्मा का बीजेपी कार्य समिति सदस्य हीरेंद्र बहादुर से एक पद स्थापना को लेकर विवाद हो गया। विवाद इतना बड़ा कि दोनों में अभद्रता तक हो गई, लेकिन संगठन और सत्ता के बीच किसी ने भी बैठकर मामले को सुलझाने की कोशिश नहीं की। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा तक ने इसमें रुचि नहीं ली और नतीजा यह हुआ कि लोकेश शर्मा ने थाने में हीरेंद्र बहादुर के खिलाफ प्रकरण दर्ज करवाकर उन्हें जेल भिजवा दिया। माना जाता है कि लोकेश शर्मा संघ के अरुण कुमार के खास हैं और उनका खासा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से लेकर हर एक पर अच्छा दबदबा है। उधर हीरेंद्र बहादुर से भी पुराने कार्यकर्ता होने के साथ प्रदेश कार्य समिति के सदस्य होने के कारण ठसक में थे, लेकिन हैरत की बात तो है कि दोनों के बीच हुए विवाद में सत्ता और संगठन के द्वारा मध्यस्थता तक नहीं की गई। उल्टे हीरेंद्र के जेल जाने तक में बीजेपी संगठन ने भी चुप्पी साधी। बाद में हीरेंद्र बहादुर की पत्नी रोती गाती जमानत कराने पहुँची, तब जाकर हीरेंद्र बहादुर जेल से छूटे। क्या इस पूरे मामले में संगठन को दोनों के बीच नहीं आना था? यह सवाल बीजेपी के सीनियर कार्यकर्ता भी पूछ रहे हैं। हीरेंद्र ने यदि कोई गलती की थी तो उस पर भी संगठनात्मक रूप से कार्रवाई हो सकती थी, लेकिन जेल भेजने के घटनाक्रम से प्रदेश बीजेपी के मुँह पर कालिख पुत गई है। इधर कांग्रेसी जमकर मजे ले रहे हैं कि यही है काडर बेस पार्टी का असली चेहरा, जहाँ न संगठन का लिहाज है और न सत्ता का।